गुड मॉर्निंग बच्चों, तो फिर से स्वागत है आप सबका हमारे अपने यूट्यूब चैनल Examguardian में। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक्स के इकोनॉमिक्स के मॉडल सेट को, इकोनॉमिक्स मॉडल सेट नंबर वन को ऐसे डिस्कस करने वाले हैं। आपने अब तक अकाउंट्स के मॉडल सेट देख लिए हैं, बीएसटी के देख लिए और एंटरप्रेन्योरशिप के आपने देख चुके होंगे, और आज हम लोग इकोनॉमिक्स के मॉडल सेट को ऐसे डिस्कस कर रहे हैं। याद रखना ये सभी वन मंथ था, बाकी के चार चार मॉडल सेट अभी और आने बाकी है। तो ऐसा नहीं कि सोच रहे कि यही इतना ही मॉडल है, नहीं, अभी चार और आएगा, चार सेट और आएगा। लेकिन हाँ, इतना जो अभी आप लोगों ने देखा होगा ये इतना काफ़ी है कि आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकता है एग्जाम में, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ। और सारे क्या मैं आंसर भी इसी में बता देता हूँ, आंसर की भी आपका इसी में है, तो ये नहीं खोजने चले जाना कि इसका आंसर की कहाँ है, आंसर की भी इसी में है, ठीक है, याद रखिएगा। आंसर की भी आपका इसी में, आंसर भी इसी में है। सब्जेक्टिव का, ऑब्जेक्टिव का मैं आंसर आप लोग को ऐसे लिख दूंगा, यहाँ पर आंसर मैं आपको लिख दूंगा, लेकिन सब्जेक्टिव का आंसर मैं ऐसे एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आपको मैं बता दूंगा। उसके बाद ऐसे आप ऐसे पीडीएफ अगर लोगे, पीडीएफ लोगे तो वहाँ से फिर आपको ऐसे याद हो जाएगा, पीडीएफ से फिर देख लेना, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं, स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, पसंद आए तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। और इतनी मेहनत का भाई फल जरूर दो, क्योंकि इतना मेहनत करके वीडियोस बनाया जा रहा है, आप लोग ऐसे वीडियोस को देखते नहीं हो, वायरल करने में तो मदद कर दो। चलो स्टार्ट करते हैं। टोटल पहले फिफ्टी ऑब्जेक्टिव्स देखेंगे, फिफ्टी ऑब्जेक्टिव देखेंगे, फिर शॉर्ट टाइप देखेंगे। और ये गारंटी मैं देता हूँ कि अगर जितना ऑब्जेक्टिव बताया जाएगा उतना पर आप लोग अगर कमांड करते हो तो आपके एग्जाम में ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव ऑब्जेक्टिव इसी से आ जाएंगे, इसी से आ जाएंगे, एकदम इसी से आ जाएंगे। जो मॉडल सेट है ना, इससे ही आप लोग को ऐसे मिल जाएगा इतना ऑब्जेक्टिव, एकदम बिना टेंशन। नहीं भी पढ़े पूरे साल तो फिर भी आपको ऐसे टेंशन नहीं होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, let's start. Video को पूरा देखिएगा। इंस्ट्रक्शन वगैरह आप पढ़ लेना, जो कि हर वीडियो में मैं आपको इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं क्या लिखा है, Economics class twelfth, class twelfth economics है, जिसका कि आपका फुल मार्क्स यहाँ देख सकते हैं हंड्रेड मार्क्स, टाइम है आपका थ्री एंड फिफ्टीन मिनट। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका रिक्वायरमेंट, जो आपका जो इंस्ट्रक्शन है सब आप पढ़ सकते हैं, सेक्शन ए सेक्शन बी करके। चलिए हम लोग आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, ज़्यादा देर लंबी वीडियो नहीं खींचना है। पहला देख सकते हैं आप यहाँ पर है मॉडल सेट नंबर वन, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, ठीक है। चलो तो पहले क्वेश्चन आप देख सकते हो ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन वन टू फिफ्टी है फोर ऑप्शन, चार ऑप्शन दिया हुआ है। Question one to fifty है four option provided out of which one is correct, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ एक ही करेक्ट है, उसमें से आपको चूज करना है ऑप्शन को और ओएमआर शीट पर आपको बना देना है, जो कि एक नंबर देगा, यानी कि fifty into one equal to fifty marks मिलेंगे, ठीक है। एक गलती में एक मार्क्स कट जाएगा। और इसमें मैंने सिर्फ फिफ्टी ही ऑप्शन वाले को ऐसे सिलेक्ट किया है, लेकिन आपके बोर्ड में सेवेंटी क्वेश्चंस रहेंगे, सेवेंटी क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है, याद रखना सेवेंटी क्वेश्चंस आपके बोर्ड में रहेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वन कहता है प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व is, जो आपका प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व होता है वो कैसा होता है? तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व आपका कनकेव टू द एक्सिस होता है, कनकेव टू द एक्सिस, यानी कि वन का ये हो जाएगा, मैंने इसको बताया हुआ है पिछली वीडियो में भी। विच वन, विच, आगे देखिएगा ध्यान से देखिएगा क्या कहता है, which one is the limitation of macro economics, इसमें से कौन सा आपका लिमिटेशन है मैक्रो इकोनॉमिक्स का? मैक्रो इकोनॉमिक्स का लिमिटेशन बताना है। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स का लिमिटेशन एकदम सिंपल है। मैक्रो इकोनॉमिक्स का जो लिमिटेशन होता है वो होता है आपका कलेक्टिव इकोनॉमिक और पैराडॉक्स, यानी कि ए और बी दोनों होता है, याद रखिएगा, सी हो जाएगा ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर आते हैं थ्री की तरफ। थ्री कहता है how we calculate marginal utility. Marginal utility को कैलकुलेट करने का फार्मूला हम लोग का होता है, मार्जिनल यूटिलिटी को कैलकुलेट करने का फार्मूला होता है, होता है delta T by delta Q, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आते हैं फोर की तरफ। फोर कहता है who pro who propounded the ordinal utility theory, किसने ऐसे ऑर्डिनल यूटिलिटी थ्योरी दिया है? किसने ऑर्डिनल यूटिलिटी थ्योरी दिया है? किसने ऑर्डिनल यूटिलिटी थ्योरी दिया है? तो फोर का सही आंसर हो जाएगा आप लोग का Hick and Allen, Hicks and Allen ने आपका ऐसे दिया है ordinal utility theory, Hicks and Allen ने दिया है, याद रखिएगा। फाइव की तरफ बढ़ते हैं तो फाइव कहता है the quantity of goods, quantity of goods which the seller is ready to sell in a market at fixed price and time is called. जो क्वांटिटी गुड्स होता है जिसके पास सेलर के पास वो, और जो टाइम में जो फिक्स्ड प्राइस और टाइम में जो बेचते हैं उसको क्या बोलते हैं? तो उसको लोग बोलते हैं सप्लाई, सप्लाई बोलते हैं, ठीक है, बीबीआई में से एक है। <clears throat> चलिए क्वेश्चन आते हैं सिक्स की तरफ। सिक्स कहता है which is a reason of change in demand. Reason कौन सा ऐसा कारण होता है जो डिमांड होता है उसमें चेंज का, कौन सा ऐसा कारण होता है? तो देखते हैं चेंज ऑफ कंज्यूमर्स इनकम, हाँ ये भी होता है। Change in price of related goods ये भी होता है। पॉपुलेशन इंक्रीज ये भी होता है, यानी कि ऑल ऑफ these हो जाएगा। किसी भी गुड्स का अगर डिमांड है, किसी भी गुड्स अगर चेंज हो रहा है उसका डिमांड, तो मतलब कि यही ना होगा कि या तो कंज्यूमर का इनकम घट गया है तो बढ़ गया है, या तो प्राइस का या तो गुड्स यानी कि सामान का ऐसे प्राइस घट गया तो बढ़ गया है, ठीक है, या तो पॉपुलेशन इंक्रीज कर गया, यही ना रीजन हो सकता है, तीनों के तीनों होगा आपका कि डिमांड को चेंज कर सकता है रीजन। चलिए क्वेश्चन आते हैं सेवन की तरफ। सेवन कहता है for Giffen goods, Giffen goods के अनुसार, for Giffen goods, Giffen goods के लिए price elasticity of demand is, price elasticity of demand क्या होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रे बउआ। सेवन का हो जाएगा बी, पॉजिटिव होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं एट की तरफ। एट कहता है production function is expressed as, production function कैसे एक्सप्रेस किया जाता है, प्रोडक्शन फंक्शन कैसे एक्सप्रेस किया जाता है? एट बोल रहा है आपसे कि जो प्रोडक्शन फंक्शन होता है वो कैसे एक्सप्रेस किया जाता है। प्रोडक्शन फंक्शन का आपको लोग को पढ़ाए होंगे, फार्मूला पता होगा, वो होता है Q X equal to F into A B C D, ठीक है। क्वेश्चन नाइन की तरफ आते हैं। नाइन कहता है which of the following is not fixed cost, इस चारों में से कौन सा फिक्स्ड कॉस्ट नहीं है, चारों में से कौन सा फिक्स्ड कॉस्ट नहीं है? तो चारों में से फिक्स्ड कॉस्ट जो नहीं है वो है cost of raw material, cost of यानी कि रॉ मटेरियल का कॉस्ट आपका फिक्स्ड नहीं होता है, याद रखिएगा। Which of the following is true, इसमें से कौन सा ट्रू है, चार ऑप्शन में से कौन सा ट्रू है, चार ऑप्शन में से कौन सा ट्रू है? तो चार ऑप्शन में से बाबा सब पहले वाला ट्रू दिख रहा है हमको, तो आपको दिखा, आपको दिखा, हमको तो पहले ट्रू दिखा। चलिए क्वेश्चन आते हैं इलेवन की तरफ। इलेवन कहता है in which market M R में बिकम जीरो और निगेटिव, कौन से मार्केट में एम आर जो है वो जीरो हो जाता है और निगेटिव हो जाता है, कौन से मार्केट में एम आर जीरो और निगेटिव हो जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो आपका जो एम आर जीरो और निगेटिव होता है वो होता है मोनोपोली और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में, यानी कि क्या हो जाएगा, बोथ ए एंड बी हो जाएगा, याद रखिएगा। आपका एम आर जीरो और ये निगेटिव हो, होता है सिर्फ और सिर्फ मोनोपोली और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में, दो जगह पे आपका एम आर जीरो हो जाएगा, यानी कि इलेवन का हो जाएगा सी, इलेवन का हो जाएगा सी। चलिए ट्वेल्व की तरफ आते हैं। ट्वेल्व कहता है इन परफेक्ट कंपटीशन, परफेक्ट कंपटीशन में आप इसका फॉर्मूला बताओ, परफेक्ट कंपटीशन में आप इसका फॉर्मूला बताओ, तो हमको साफ साफ दिख रहा है परफेक्ट कंपटीशन में आपका जो फॉर्मूला है वो है, आप देख सकते हैं जो परफेक्ट कंपटीशन है वो है A R equals to M R होता है। परफेक्ट कंपटीशन क्या कि इक्वलिटी का होना चाहिए भाव। चलिए क्वेश्चन आते हैं अब हम लोग थर्टीन की तरफ। थर्टीन कहता है the basic the basic condition, कह रहा है the basic condition of a firm's equilibrium is, basic condition किसी फर्म इक्विलिब्रियम का वो क्या होता है? तो थर्टीन का हो जाएगा आप लोग का बी, थर्टीन का हो जाएगा बी, थर्टीन का हो जाएगा बी। चलिए क्वेश्चन आते हैं फोर्टीन की तरफ। फोर्टीन कहता है if the price of goods rise by twenty percent, अगर जो एक आ, सामान का जो प्राइस है वो बीस परसेंट से बढ़ जाता है और सप्लाई इंक्रीज हो जाए चालीस परसेंट से, तो बताओ कि supply of such goods will be क्या होगा, इलास्टिक कहलाता है, इन इलास्टिक कहलाता है, या फिर आपका हाईली इलास्टिक या फिर परफेक्टली इलास्टिक। तो ये इन इलास्टिक कहलाता है, इन इलास्टिक कहलाता है, याद रखिएगा इन इलास्टिक। चलिए क्वेश्चन आते हैं फिफ्टीन की तरफ। फिफ्टीन कहता है, ध्यान से देखिएगा, फिफ्टीन क्या कहता है, which one of the following is true for monopoly. Monopoly के लिए कौन सा आपका ट्रू है, मोनोपोली के लिए कौन सा आपका ट्रू है, मोनोपोली के लिए कौन सा आपका ट्रू है। तो मोनोपोली के लिए देखते हैं, फर्म is Firm is price maker, हाँ सही है। Demand curve also curve slopes downward, ये भी सही है। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पॉसिबिलिटी अराइजेज, ये भी सही है, यानी कि ऑल ऑफ दी सारे के सारे इसमें सही है। 15 का हो जाएगा। मोनोपोली के लिए चारों सही होता है, तीनों सही होता है। प्राइस जो फर्म प्राइस मेकर होगा, डिमांड कर्व स्लोप होगा डाउनवर्ड, और प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पॉसिबिलिटी होगा, तो ये सब कुछ आपका सही है। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग अब 16 की तरफ। 16 क्या कहता है ध्यान से देखिएगा, 16 क्या कहता है ध्यान से देखिएगा, 16 क्या कहता है ध्यान से देखिएगा। शायद मेरा नेट चालू है, एक मिनट मैं ऑफ कर देता हूँ, टाइम देना, जिसके कारण से दिक्कत हुआ। चलो अब सॉरी थोड़ा सा, अब बार बार अगर मैसेज आता है तो दिक्कत है ना, सारे लोग तो नोट्स के लिए ही पीछे पड़े रहते हैं, बाकी कुछ काम करे नहीं, लेकिन नोट्स ज़रूर चाहिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम लोग ने 15 देख लिया ना, 16 की तरफ आते हैं। 16 देखिएगा ध्यान से, क्या कहता है, हु गेव 16 नंबर, एक मिनट के लिए जो हुआ देरी उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। 16 number, who gave the concept of time element in price determination process, किसने ये कॉन्सेप्ट दिया है टाइम, टाइम एलिमेंट का प्राइस डिटर्मिनेशन प्रोसेस में, किसने? तो ये जो बउआ जी दिए हैं वो मार्शल साहब ने दिए हैं, मार्शल साहब 16 का सी, मार्शल साहब ने। 17 की तरफ आते हैं तो 17 क्या कहता है ध्यान से देखिएगा, 17 आपका क्या कहता है, which is the component of factor price determination, कौन सा कंपोनेंट है फैक्टर प्राइस डिटर्मिनेशन का, कौन सा कंपोनेंट है फैक्टर प्राइस डिटर्मिनेशन का। फैक्टर प्राइस डिटर्मिनेशन का जो कंपोनेंट होता है वो रेंट भी होता है, वो आपका वेज भी होता है और इंटरेस्ट भी होता है, यानी कि सब हो जाएगा, all of the above. Question number 18 की तरफ आते हैं तो कहता है the elasticity of a straight line supply curve, और देखिए कह रहा है कि the elasticity, the elasticity of a straight line supply, straight line supply curve originating from the center of origin is, जो सेंटर ऑफ ओरिजिन से ओरिजिनेट करता है इसको क्या होता है, तो इक्वल टू यूनिट होता है, ये याद रखना इक्वल टू यूनिट होगा। चलिए क्वेश्चन आते हैं ट्वेंटी नाइनटीन की तरफ, the alternative name of opportunity cost is, alternative name बताइए अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का, अल्टरनेटिव नेम बताइए अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का। तो बउआ सब अल्टरनेटिव नेम होता है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का, तो आपको अच्छे से पता होगा इकोनॉमिक कॉस्ट हम लोग कहते हैं, इकोनॉमिक कॉस्ट कहते हैं, याद है। चलिए क्वेश्चन आते हैं ट्वेंटी की तरफ। ट्वेंटी कहता है what happens when production is shut down, क्या होगा अगर प्रोडक्शन आपका ऐसे शट डाउन हो जाए, बंद हो जाए, तो कुछ नहीं, बस वेरिएबल कॉस्ट बिकम्स हो जाएगा जीरो, वेरिएबल कॉस्ट आपका जीरो हो जाएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग अब ट्वेंटी वन की तरफ। ट्वेंटी वन कहता है a curve which rise first and starts declining after that is called. देखिए को, उस कर्व को कौन सा कर्व बोलते हैं जो पहले तो ऐसे राइज बढ़ेगा उसके बाद ऐसे वो घटने लगता है, तो उसको कौन कर्व बोलते हैं, उसको कौन सा कर्व बोलते हैं, वी वी आई है, ये वी वी आई में से एक है बच्चा, ठीक है। तो देखो ऐसा कर्व आपका ए पी पी भी होता है, एम पी पी भी होता है, टी पी पी भी होता है, यानी कि सब होता है, चारों हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ आते हैं, an active factor of production is, active factor बताओ प्रोडक्शन का, क्या एक्टिव फैक्टर बताओ प्रोडक्शन का।
आपसे पूछ रहा है कि एक्टिव फैक्टर बताना है प्रोडक्शन का, यानी कि 22 का, 22 का आपसे पूछ रहा है एक्टिव फैक्टर। तो एक्टिव फैक्टर में आपका प्रोडक्शन का लेबर होता है, लेबर ही ना सब कुछ प्रोडक्शन करता है जी, प्रोडक्ट करता है, बनाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ आते हैं, 23 की तरफ आते हैं। 23 कहता है which of the following is main reason of operating the law of diminishing returns. कौन सा इसमें से लॉ है जो कि डिमिनिशिंग रिटर्न्स को ऐसे फॉलो करता है, तो कौन सा, तो आपका ये हो जाएगा 23 का देखते हैं तो स्कार्सिटी ऑफ फैक्टर्स, हाँ सही है, imperfect substitution of between factors ये भी सही है, यानी कि बोथ ए एंड बी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 24 की तरफ। 24 कहता है average variable cost is, average, average variable cost क्या होता है, तो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को आप टीवीसी को डिवाइड कर दो क्यू से, यही होता है एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, डी हो जाएगा 24 का। 25 की तरफ आते हैं, 25 कहता है supply creates its own demand, supply जो है वो खुद का अपना डिमांड बना देता है। तो हु प्रोफाउंडेड दिस लॉ, इस लॉ को किसने ऐसे प्रचलित किया, इस लॉ को किसने बनाया, तो इस लॉ को देने वाले थे जेबी से, जेबी से, जेबी से, याद रखिएगा जेबी से। चलिए 26 की तरफ आते हैं, with increase in investment MEC, अगर इन-, इन्वेस्टमेंट बढ़ जाए तो एमईसी क्या होगा, एमईसी क्या होगा, तो एमईसी आपका ऐसे, एमईसी आपका गिर जाएगा, याद रखना एमईसी आपका गिर जाएगा, फॉल्स होगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं 27 की तरफ। 27 कहता है increase in aggregate demand of equilibrium, आपसे पूछ रहा है कि एग्रीगेट डिमांड हो जाए इक्विलिब्रियम में इंक्रीज हो जाए तो बताओ कि level of income and employment cause increase in, तो ये किस चीज़ में इंक्रीज करेगा, तो 27 का हो जाएगा क्या, एम्प्लॉयमेंट में भी इंक्रीजमेंट लाएगा, एम्प्लॉयमेंट में भी होगा, प्रोडक्शन में भी होगा, इनकम में भी होगा, यानी कि ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन अब आते हैं 28 की तरफ। 28 कहता है विच वन इज करेक्ट, 28 में कौन सा सही है, 28 में कौन सा सही है पूछ रहा है। 28 में जो सही है बच्चा आप देख सकते हैं बी डॉट के, यानी कि बी के equal to one by M P S, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ आते हैं। 29 कहता है what are the features of deficit demand. Deficit demand बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी भी आई लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। डिफिशिएंट डिमांड का फीचर बताना आपको, डिफिशिएंट डिमांड का फीचर बताना है। डिफिशिएंट डिमांड का फीचर हम लोग देखते हैं तो इस साइड होगा, देखते हैं, हाँ तो यहाँ पर है हम लोग का कि देखिए तो पहला तो ये था कि aggregate demand fall short of aggregate demand required for of full employment level, हाँ तो ये भी सही है, ये होता ही है। दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है, aggregate demand supply short of aggregate supply required for full employment level, ये भी सही है, बी भी सही है। तो बचा क्या, यानी कि डी, डी तो नहीं है, यानी कि both A and B, A और बी दोनों होता है, याद रखिएगा। सी हो जाएगा ऑप्शन नंबर 29 का। चलिए 30 की तरफ आते हैं हम लोग, 30 क्वेश्चन देख रहे हैं। 30 की तरफ आते कहता है which of the following is included in secondary sectors, कौन सा इसमें से सेकेंडरी सेक्टर में इंक्लूड होता है, सेकेंडरी सेक्टर में जो इंक्लूड होता है वो आपका इन्वेस्टमेंट होता है, सेकेंडरी सेक्टर इन्वेस्टमेंट होता है। क्वेश्चन नंबर 31 की तरफ आते हैं, net tradition, net national income and factor cost is called, जो नेट नेशनल इनकम होता है और फैक्टर कॉस्ट होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, तो हम लोग रे बबुआ सब 31 जो आपसे पूछ रहा है जो नेशनल इनकम है और फैक्टर कॉस्ट है उसको हम लोग नेशनल इनकम ही बोलते हैं, यानी कि ये हो जाएगा 31 का ए। चलिए 32 की तरफ आते हैं।
The market value of all final goods and services produced, आपसे पूछ रहा है कि जो मार्केट वैल्यू है फाइनल गुड्स जो गुड्स बन के तैयार हो जाता है और सर्विसेज का जो कि इकोनॉमी में प्रोड्यूस हो रहा है एक साल में, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं आपसे पूछ रहा था। थर्टी टू का सही आंसर हो जाएगा बउआ सब gross domestic product, gross domestic product thirty two का। थर्टी थ्री की तरफ आते हैं तो थर्टी थ्री क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। Which service is included in tertiary sector, communication आपका टर्सरी सेक्टर में इंक्लूड होता है, टर्सरी सेक्टर में आपका कम्युनिकेशन आता है, यानी कि थर्टी थ्री का बी हो जाएगा। थर्टी फोर की तरफ आते हैं, थर्टी फोर क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। थर्टी फोर कहता है G N M P M P equals to, ये क्या होता है, तो ये होता है आपका जी एन पी पाव पर M P plus net factor income, यानी कि बी हो जाएगा इसका। थर्टी फोर का हो जाएगा बी, थर्टी फोर का बी। चलिए थर्टी फाइव की तरफ आते हैं। थर्टी फाइव कहता है which of the following is correct, कौन सा इसमें से करेक्ट है, तो पहला ही वाला हमको करेक्ट दिख रहा है, disposal of income is to personal income minus direct tax. Thirty six की तरफ आते हैं, थर्टी सिक्स कहता है which objective government attempts to obtain by budget, कौन सा ऑब्जेक्टिव है से गवर्नमेंट बजट को ऑब्टेन करने के लिए अप्लाई करता है, to promote economic development, to balance regional development, redistribution of income and wealth, ये तीनों इंक्लूड करता है, यानी कि ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन आता है थर्टी सेवन की तरफ। थर्टी सेवन कहता है which of the following budget is suitable for developing economy, कौन सा इसमें से फॉलोइंग बजट है जो कि सुटेबल होता है ग्रोइंग इकोनॉमी के लिए, तो थर्टी सेवन का सही आंसर हो जाएगा। थर्टी सेवन का सही आंसर हम लोग देखेंगे तो क्या होगा, डिफिसिट बजट, डिफिसिट बजट होता है आपका ग्रोइंग इकोनॉमी के लिए। थर्टी एट की तरफ आता है, थर्टी एट कहता है foreign exchange is determined by, foreign exchange किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है, फॉरेन एक्सचेंज किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है, तो फॉरेन फॉरेन एक्सचेंज आपका डिमांड एंड सप्लाई फोर्सेस के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। चलिए थर्टी नाइन की तरफ आते हैं, थर्टी नाइन कहता है budget is preliminary approval plan of public revenue and expenditure, who said, ये किसने कहा है कि बजट आपका प्रीलिमिनरी अप्रूवल है of public plan and revenue expenditure का, ये किसने कहा है, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थर्टी नाइन याद रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जो कहने वाले डाल्टन साहब ने कहा है, याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ, money is what money does, money is what money does, who said it, इसको किसने कहा है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको किसने कहा है, तो इसको भैया साहब हार्टले विदर्स ने बोला है, हार्टले विदर्स, याद रखिएगा। फोर्टी का ही हो जाएगा। चलिए फोर्टी वन की तरफ आते हैं, the function of money is, बताओ कि मनी का फंक्शन क्या होता है, यानी कि पैसों का फंक्शन क्या है, पैसों का फंक्शन क्या है। Forty one, medium exchange, measure of value, store value, तो ये सब कुछ है मनी का फंक्शन, याद रखना। चलिए क्वेश्चन आता है फोर्टी वन की तरफ, फोर्टी टू की तरफ, फोर्टी टू कहता है what is central bank of India, central bank of India क्या है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया क्या है, तो अच्छे से जानते हो कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया आपका कमर्शियल बैंक है। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग अब फोर्टी थ्री की तरफ, हु रेगुलेट्स मनी सप्लाई, कौन ऐसे मनी मनी सप्लाई पे रेगुलेटिंग करता है, कौन, फोर्टी थ्री का हो जाएगा आपका सही आंसर, कौन ऐसे, तो प्लानिंग कमीशन, याद रखना।
कैसे ऐसे पैसा सप्लाई होगा वो प्लानिंग कमीशन डिसाइड करता है। चलिए क्वेश्चन आते हैं फोर फोर्टी फोर की तरफ। Who is the bankers of the bank? Bankers of the bank कौन होता है? फोर्टी फोर पूछ रहा है बैंकर्स ऑफ द बैंक कौन होता है, तो ये आपका बैंकर्स ऑफ द बैंक होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। बचपन से जानते होंगे रिजर्व बैंक सबका बाप होता है। क्वेश्चन आते हैं फोर्टी फाइव की तरफ। In which year banking ombudsman scheme was announced? किस, किस ईयर में बैंकिंग ओम्बड्समैन स्कीम से अनाउंस किया गया था, किस ईयर में? तो 45 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 1955, 1955। क्वेश्चन 46 की तरफ आते हैं। Which type of currency is issued by the central bank? कौन सा करेंसी सेंट्रल बैंक से इश्यू करता है? 46 आपका पूछ रहा है कौन सा करेंसी आपका सेंट्रल बैंक इशू करता है, तो जो आपका 46 का हो जाएगा, 46 का हो जाएगा वो आपका करेंसी होता है, याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर 47 की तरफ आते हैं। Which items are included in balance of payments? कौन सा आइटम इसमें से बैलेंस ऑफ पेमेंट में इंक्लूड होता है, कौन सा आइटम आपका इसमें से बैलेंस ऑफ पेमेंट में इंक्लूड होता है? 47 आपसे पूछ रहा है, तो ये जो आपका इंक्लूड होता है visible items, invisible items, capital transfer, all of the above, सारा का सारा होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ आते हैं। Balance at trade means, balance and trade means का क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है expo import and export of goods, import and export of goods होता है, याद रखना। 48 का बी हो जाएगा। चलिए 49 की तरफ आते हैं, तो 49 कहता है the meaning of spot market, जो पूछ रहा है कि meaning of spot market relates to foreign exchange, जो आपका मीनिंग ऑफ स्पॉट मार्केट है वो रिलेट कर रहा है फॉरेन एक्सचेंज से, तो वो क्या होता है? तो ये होता है बच्चा सब आपका करंट ट्रांजैक्शन, करंट ट्रांजैक्शन होता है, याद रखना करंट ट्रांजैक्शन। चलिए लास्ट क्वेश्चन है 50 की तरफ आते हैं। The hybrid system of exchange rate related to, जो हाइब्रिड सिस्टम होता है आपका एक्सचेंज रेट वो किस चीज़ से रिलेटेड होता है? तो ये आपका बच्चा सब जो रिलेट होता है वो आपका वाइडर बैंड से भी होता है, क्रोइंग पेग से भी होता है, मैनेज फ्लोटिंग से भी होता है, यानी कि ऑल ऑफ देम होता है। तो बच्चा सब मेरे प्यारे बच्चों, हमने ऑब्जेक्टिव्स कवर अप कर लिया, आपने देखा होगा, और मुझे ये कमेंट करके बताना कितने के आंसर आप लोगों ने ऐसे नीचे दिए, कितने के आंसर आप लोग को आते थे, सारे के आंसर मुझे कमेंट करके बताना, तब तो आप लोगों को पता चलेगा कि अब सिर्फ एक महीना बचा हुआ है, कितना प्रिपरेशन आप लोग से हो चुका है, तभी तो आप लोगों को पता चलेगा। तो ये मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कितना का आंसर आप लोग को आता था। ठीक है, चलिए अब हम लोग आते हैं अपने नॉन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पे। नॉन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, चलो नॉन ऑब्जेक्टिव के मैं आंसर नहीं बताऊंगा, आप लोग सिर्फ ऐसे क्वेश्चन देख लेना और आंसर खुद से करना, आंसर खुद से करना है। देख सकते हो क्या लिखा है, नॉन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, उसमें से भी क्या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। पहला लिखा है आपका 1 टू 25 और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जिसमें से आपको 15 के आंसर देने हैं, ठीक है, 50 वर्ड्स में, और हर एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का है। तो देख लो आप 15 इंटू टू कर दें तो 30 मार्क्स, उधर से 50 मार्क्स, तो 80 मार्क्स तो हम लोग के हो गए, 50 और 30 हो गए 80 मार्क्स, 80 मार्क्स हो गए ना, तो बाकी के 20 मार्क्स तो लॉन्ग क्वेश्चन से आएगा। चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, समझ गए। 25 है, मैं पच्चीसों क्वेश्चन को रीड कर दूंगा, आप ऐसे उसको आंसर खुद से कर लेना घर पे।
What do you understand by micro economics, VVI है, वीवीआई है आपका। माइक्रो इकोनॉमिक्स से आप क्या समझते हैं, पहला क्वेश्चन आपका वीवीआई है। आप यहाँ पर मैंने आंसर लिख दिया, आप चाहो तो इसको लिख सकते हो और पीडीएफ लोगे तो उसमें आंसर रहेगा, मैं आंसर दे दूंगा। क्वेश्चन टू कहता है write two main components of macro economics, बहुत वीवीआई है, दो कंपोनेंट आपको लिखना है माइक्रो इकोनॉमिक्स का। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ आते हैं। थ्री कहता है distinguish between utility and totality utility, बहुत इंपॉर्टेंट में से एक है, डिफरेंस कोई भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, याद रखना। चलो क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ आते हैं। फोर कहता है, मैंने सभी के आंसर लिख दिए हैं, आप पीडीएफ लोगे तो उसमें आपको ऐसा पता चल जाएगा। What is indifference curve, indifference curve क्या होता है, क्वेश्चन फोर आपसे पूछ रहा है कि इनडिफरेंस कर्व क्या होता है। क्वेश्चन फाइव देखिएगा, कहता है what are the expectation of law of demand, क्या होता है expectation of law of demand, वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ देखिएगा, सिक्स कहता है explain any two factors that affect price elasticity, दो फैक्टर्स आप बताओ जिसमें कि आपको प्राइस इलास्टिसिटी ऐसे होता है। सारे के आंसर आप लोग को लिख लेना है, बता दे रहा हूँ, अगर अच्छे मार्क्स चाहते हो तो सारे के आंसर लिख लेना। क्वेश्चन सेवन की तरफ आते कहता है what do you understand by production function, production function से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ आते हैं तो कहता है what is difference between explicit cost and implicit cost, आपको डिफरेंस बताना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने यहाँ वैसे आंसर लिखा हुआ, आप चाहो तो इसको भी लिख सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है। क्वेश्चन नाइन की तरफ आते हैं, why does a firm attain, why does why does why does a firm attain maximum profit when M R equals to M C, क्यों एक जो फर्म है वो अटेन कर लेता है मैक्सिमम प्रॉफिट जब एम आर हो जाए इस एम सी के बराबर। ठीक है, ये आपको आंसर देना है, वी वी आई है ये। क्वेश्चन आते हैं टेन की तरफ। टेन कहता है what are the different types of supply elasticity, क्या होता है different types of supply elasticity, वो आपको बताना है। Different types of supply elasticity आपको ऐसे बताना है, different types of supply elasticity को इलास्टिसिटी आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ आते हैं, इलेवन कहता है write three main features of monopoly market. Three main feature बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा, बहुत बार पूछता है थ्री मेन फीचर। देखिए मैंने यहाँ पर लिखा है नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री, मैंने यहाँ पर लिख दिया थ्री, थ्री मेन फीचर। आप चाहो तो इसको एक्सप्लेन भी कर सकते हो और नहीं तो एक्सप्लेन नहीं भी कर सकते हो, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। चलिए क्वेश्चन आते हैं अब हम लोग ट्वेल्व की तरफ। ट्वेल्व कहता है explain the circular flow of income, circular flow of income आपको ऐसे एक्सप्लेन करना है। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग अब थर्टीन की तरफ। थर्टीन कहता है what are the use of national income accounting, what are the use of national income accounting, what are the use of national income accounting. चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग अब फोर्टीन की तरफ। फोर्टीन कहता है what is the relationship between gross domestic product and gross national product. आपको ये वी वी आई के ऊपर का क्वेश्चन है, याद रखना, इसको ऐसे जरूर याद कर लेना। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी और जीएनपी में आपको ऐसे डिफरेंस बताना है, बहुत बार पूछता है। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग फिफ्टीन की तरफ। फिफ्टीन क्या कहता है what is the difference between final goods and intermediate goods. Final goods और इंटरमीडिएट गुड्स भी काफ़ी बार पूछता है, फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स भी आपका काफ़ी बार पूछता है, याद रखना, बता दिया। फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स भी काफ़ी बार पूछता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको ऐसे याद कर देना। क्वेश्चन सिक्सटीन की तरफ आते हैं, what is the difference between standard money and token money, दोनों का आपको डिफरेंस बताना है। और मैंने पहले भी बोला कि जितना भी डिफरेंस वाला क्वेश्चन होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, छोड़ना नहीं है उसको। चलिए क्वेश्चन आते हैं सेवनटीन की तरफ।
State the equality of good money, आपको एक गुड मनी का इक्वलिटी आपको दर्शाना है, ठीक है। तो नीचे मैंने लिख दिया, देख सकते हैं इक्वलिटी, पोर्ट यूटिलिटी, ड्यूरेबल, डिविजिबिलिटी, जो आपको लिखना आप उतना लिख सकते हो। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग अब 18 की तरफ। 18 कहता है what is difference between cash credit and overdraft. बहुत इंपॉर्टेंट है बउआ, कैश क्रेडिट एंड ओवरड्राफ्ट में आपको डिफरेंस देना है, जो कि मैंने यहाँ पर लिख दिया है। क्वेश्चन 19 की तरफ आते हैं, state the types of government budget. आपको गवर्नमेंट बजट के टाइप्स को ऐसे दर्शाना है, लिखना है। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है balance budget, surplus budget, deficit budget, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग अब 20 की तरफ। 20 कहता है, 20 आप अपने ध्यान से देखिएगा, mention any two participants of the foreign exchange market. दो पार्टिसिपेंट्स आपको लिखना है जो कि फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में से काम करता है, सेंट्रल बैंक और फॉरेन एक्सचेंज ब्रोकर्स। चलिए क्वेश्चन आ रहा है 21 की तरफ, what is unfavourable balance of payment. वो क्या होता है अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ पेमेंट, वो आपको ऐसे दर्शाना है। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग 22 की तरफ, explain the relationship between investment multiplier and marginal propensity to consume. ये आपको ऐसे एक्सप्लेन करना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको एक्सप्लेन कर देंगे। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग अब 23 की तरफ, when does demand become inelastic. अभी वो ऑब्जेक्टिव में हमने बताया था इसको, यही वो क्वेश्चन है। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट में से एक है। 24 की तरफ आते हैं, 24 कहता है explain two features of oligopoly. Oligopoly का दो फीचर्स आपको लिखना है, जो कि दो देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, फ्यू सेलर्स और independence among sellers reading policies लिखा हुआ है। क्वेश्चन 25 की तरफ आते हैं, 25 कहता है what is mean by revenue deficit. Revenue deficit से आप क्या समझते हैं, वीवीआई है, ठीक है बच्चा सब। शॉर्ट टाइप आपने देख लिया, शॉर्ट टाइप तो आपने देख लिया, I hope कि अच्छे से समझ में आ गया होगा। शॉर्ट टाइप हम लोग का कंप्लीट होता है, कंप्लीट हो गया शॉर्ट टाइप। आते हैं लॉन्ग टाइप की तरफ, देख सकते हो कि आपके अपने स्क्रीन पर है, पूछ बोल रहा है लॉन्ग टाइप, जिसमें से क्वेश्चन नंबर 26 से 33 तक है, यानी कि टोटल क्वेश्चन कितना हो जाए, कितना हो गए, 7 क्वेश्चन है आपके, जिसमें से आंसर आपको देना है 4 के, ठीक है, 100 वर्ड्स में, यानी कि 4 into five equal to twenty marks. उधर से हम लोग को मिले थे फिर 30 मार्क्स, फिर 50 मार्क्स हो गए ना 100 मार्क्स। चलो पहला क्वेश्चन है, explain the law of demand, what are its assumption. आपको लॉ ऑफ डिमांड और इसके एजम्पशन क्या होता है उसको ऐसे एक्सप्लेन करना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ आते हैं, 27 कहता है, मैंने आंसर लिख दिया, पीडीएफ में देख लेना। Explain the factors determining elasticity of demand. आपको उस फैक्टर्स को ऐसे लिखना है जो कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को ऐसे क्या करता है, डिटरमाइन करता है, ठीक है। तो देख सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट में से एक है, मैंने यहाँ पर आंसर लिख दिया है, आप चाहो तो ये सबको ऐसे लिख सकते हो और देख सकते हो, ठीक है। Substitutes, alternative uses, postpones of consumption, expenditure amount और इनकम लेवल, ये सब मैंने लिख दिया है। चलिए क्वेश्चन में आते हैं अब 28 की तरफ। 28 कहता है explain the law of variable proportion. आपको वेरिएबल प्रोपोर्शन लॉ को ऐसे एक्सप्लेन करना है। देख सकते हैं एग्जम्पशन लॉ भी है यहाँ पर, और यहाँ पर वो भी है क्या, law of 3 stages of production, जो कि तीनों मैंने यहाँ पर अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है, आपको जैसे लिखना हो लिख लेना। चलिए क्वेश्चन में आते हैं हम लोग नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट क्या कहता है, ये सारा का सारा हम लोग यहाँ पर लिखा हुआ आप देख लेना अच्छे से। नेक्स्ट कहता है 26 आते हैं, सॉरी हम लोग कौन से क्वेश्चन पर थे, आ, हाँ तो 26 देख लिया, 27 देख लिया, 28 की तरफ आते हैं। तो 28 कहता है explain the law of variable proportion, तो हमने ये 28 भी हम लोग देख लिया। 29 की तरफ आते हैं, 29 कहता है, यहाँ देख सकते हैं 29, discuss the short run cost curve with the help of diagram. आपको short run cost of curve आपको ऐसे दर्शाना है हेल्प ऑफ डायग्राम से, जो कि मैंने यहाँ पर दर्शा दिया है सारे के सारे डायग्राम के साथ आप देख सकते हैं। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट, टीएफसी है यहाँ पर, टीवीसी है यहाँ पर, और आपके पास फिर ऐसे एएफसी है यहाँ पर, सारा मैंने ऐसे यहाँ पर दर्शा दिया है। आपका यहाँ पर दर्शा दिया है, एसी भी दर्शा दिया है, आपका यहाँ पर एमसी भी दर्शा दिया है, सारा के सारा मैंने यहाँ पर दर्शा दिया है। चलिए क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ आते हैं। What is perfect competition, explain the characteristics of perfect competition. Perfect competition क्या होता है और इसके कैरेक्टरिस्टिक्स आपको ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स, सॉरी टंग स्लिप हो गया, कैरेक्टरिस्टिक्स आपको ऐसे बताने हैं। 31 की तरफ आते हैं। 31 क्या कहता है देखिएगा, how the problems of double counting in computation of national income can be removed, ये आपको ऐसे दर्शाना है। क्वेश्चन आते हैं 32 की तरफ। 32 क्या कहता है, 32 की तरफ आते हैं, 32 कहता है what is domestic product, how gross domestic product is calculate. VBI है, ये वीवीआई है, ये वीवीआई है आपका। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से ऐसा कि आपका डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या होता है और ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कैसे कैलकुलेट होता है, याद रखना ये वीवीआई है। क्वेश्चन ये आता ही आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हम लोग का, क्वेश्चन नंबर 33 की तरफ कहता है explain the main points of Keynesian theory, Keynesian theory of income and employment, आपको ऐसे इसको एक्सप्लेन करना है। तो बच्चा सब यही था हम लोग का पूरा का पूरा जो पूरा का पूरा जो आपका Modelset-1 था, इकोनॉमिक्स कंप्लीट हो गया। इकोनॉमिक्स आपका कंप्लीट होता है। इकोनॉमिक्स में कोई डाउट हो तो हमें कमेंट करके पूछ लेना, इसमें कोई डाउट रह गया, कोई क्वेश्चन गलत मैंने बता दिया तो वो भी मुझे ऐसे बता देना, कमेंट कर देना, कहीं कोई डाउट है तो वो भी बताना। और नेक्स्ट मॉडल सेट आपको कब चाहिए वो भी बताना। मैं कोशिश तो कर रहा हूँ कि रोज़ ऐसे मॉडल सेट आप लोग को मिले ताकि आप लोग एग्जाम का तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपने तो अभी तक कुछ पढ़ा नहीं होगा। जो लोग नहीं पढ़े हैं उनके लिए जितना भी मैं बता रहा हूँ तो वो उनके लिए 70 टू 80% का इससे काफ़ी है। अच्छे से अगर पढ़ लोगे तो ज़रूर आप लोग ऐसे बना करके आओगे, कोई आपको इसमें दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए बच्चा सब आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप तब तक ऐसे पढ़ते रहना और ऐसे कोशिश करो कि भाई बच्चा सब वीडियो को ऐसे सपोर्ट करो, वायरल करने में मदद करो, क्योंकि इतना मेहनत करने के बाद कोई बेनिफिट ना मिले, कुछ फ़ायदा ना हो तो फिर मोटिवेशन जो हम लोग अंदर से टूट जाता है कि क्या इतना मेहनत कर रहे हैं, किसके लिए मेहनत कर रहे हैं। तो आप लोग कोशिश करो कि दोस्तों के साथ जितना हो सके इसको शेयर करो, वायरल कराने में मदद करो ताकि ऐसे आगे चैनल ऐसे ग्रो हो सके। तो चलिए बच्चा सब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका हमारे अपने इस वीडियो पर अपना बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ और पढ़ते रहें और याद करके एग्जाम के लिए तैयार रहें। तो बेस्ट ऑफ लक और बेस्ट विशेष है हम लोग की तरफ से, अच्छा एग्जाम जाए आप लोग का। धन्यवाद।